सो बॉयज, कैसे हैं आप सब? एज you are well, उम्मीद करता हूँ बिल्कुल ठीक होंगे। Welcome to my new video. तो आज हम लोग बात करने जा रहे हैं P O C trading strategy के बारे में। ये strategy कैसे वर्क करती है और इस strategy के ऊपर आप लोग कैसे प्रॉफिट बना सकते हैं। ये strategy मार्केट में ज्यादातर काम करती है और आप लोगों को अच्छे से अच्छा प्रॉफिट बना के देती है, और है भी ये छोटे टाइम फ्रेम के अंदर। तो फर्स्ट ऑफ ऑल आप लोगों ने कोई भी कमोडिटी या कोई भी पेयर ओपन कर लेना। जैसे यहाँ पे मैंने गोल्ड ओपन कर लिया है। गोल्ड के ऊपर लोग ट्रेड करना ज्यादा पसंद करते हैं और गोल्ड को लोग ज्यादा पसंद करते हैं क्योंकि गोल्ड के ऊपर प्रॉफिट ज्यादा बनता है और लॉस भी ज्यादा होता है। जो न्यू ट्रेडर होते हैं उनको तो मैं कहता हूँ अवॉइड करें कि गोल्ड के ऊपर ट्रेड ना करें, और ये नहीं कहता कि बिल्कुल भी गोल्ड के ऊपर ट्रेड ना करें। अगर आप लोग बिल्कुल ट्रेड नहीं करेंगे तो तब भी आप लोग नुकसान में जा सकते हैं। तो फर्स्ट ऑफ ऑल मेरे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें अगर अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया, वीडियो को लाइक करें। कल हमारी जो क्लास थी वो प्राइस एक्शन की थी, प्राइस एक्शन नहीं किसी ने देखा तो वो भी जाके देखें। उसके अलावा ये फुल प्रो ट्रेडिंग का कोर्स भी मेरे चैनल के ऊपर अपलोड है, वो भी आप लोग देख सकते हैं। यार ट्रेडिंग की हर किस्म के रिलेटेड वीडियो आप लोगों को इस चैनल के ऊपर मिलेगी। और अगर आप लोग ट्रेडिंग करना चाहते हैं, ट्रेडिंग सीखना चाहते हैं, मेरे से पर्सनल क्लासेस लेना चाहते हैं, तो आप लोगों को नीचे कॉन्टैक्ट नंबर मिल जाएगा। अब बात आ जाती है, बहुत से लोगों को ट्रेडिंग के बारे में पता ही नहीं होता, बस देखते हैं जैसे ये कैंडल बाय जा रही है तो यहाँ से बाय की ट्रेड ले ली, ये कैंडल सेल आ रही है तो सेल की ट्रेड ले ली, और इसी तरह वो मार्केट के अंदर लॉस पे लॉस करते जाते हैं। तो फर्स्ट ऑफ ऑल आप लोगों ने यहाँ पे कोई भी पेयर ओपन कर लिया, जैसे मैंने यहाँ पे गोल्ड ओपन किया और एम फाइव का चार्ट ओपन कर लेना है। मैंने जैसे कि एम फाइव का चार्ट ओपन कर लिया और आप लोगों ने उल्टा क्लिक करना है, ठीक है। सेटिंग में आना है, सेटिंग में आके आप लोगों ने इवेंट्स पे आना है, इवेंट्स पे आके सेशन ब्रेक के ऊपर ओके कर देना है। सेशन ब्रेक के ऊपर जब आप ओके करेंगे उसके बाद आप लोगों को ये लाइन आ जाएगी यहाँ पे, जैसे कि कल मार्केट ने इतना मूव दिया है, इतने इतने एरिया में मूव दिया है और आज मार्केट ने इतने इतने एरिया में मूव किया। आप लोगों ने यहाँ पे दो दिन पिछली ट्रेड्स के ऊपर चले जाना है। जैसे कि मैंने यहाँ पे आप लोगों के सामने चार्ट को जो है वो छोटा कर लिया है। चार्ट को छोटा करते ही आप लोगों ने यहाँ पे टूल्स में आना है। टूल्स के अंदर आ ही आपको one two three four five वाला ये जो टूल है इसके ऊपर आके आप लोगों ने नीचे आके ये जो है फिक्स्ड रेंज वॉल्यूम प्रोफाइल के ऊपर क्लिक कर लेना है, ठीक है। जैसे आप इसके ऊपर क्लिक करेंगे तो पिछले, जैसे कि आज रनिंग डे है, पिछला ये डे है, उससे पिछला डे ये है। आप लोगों ने जहां से दो दिन पहले मार्केट ओपन हुई होगी यहां से क्लिक करना है और जहां पे मार्केट ने क्लोजिंग दी है वहां तक आप लोगों ने टैप कर देना है, तो आपके सामने कुछ इस तरह का सिनेरियो हो जाएगा। जब इस तरह के सिनेरियो आप लोगों के सामने आ जाएगा, P O C trading strategy कहते हैं इसको। तो जैसे कि जहां पे मार्केट ने सबसे ज्यादा मूव दिया होगा वो वहां पे एक लाइन इस तरह आ जाएगी, आप लोगों के सामने लाइन एक आ जाएगी। जैसे ये लाइन आ गई है, इसके ऊपर आप लोगों ने जाना है टूल के ऊपर और इस एरिया को आप लोगों ने लगा लेना है, ठीक है। जैसे कि ये एरिया मैंने यहाँ पे लगा लिया है। अब इसी तरह जो हायर हाई होगा, जैसे कि ये हाई हाई मार्केट यहाँ तक गई हुई है पिछले दो दिन के अंदर, तो एक रेजिस्टेंस आप लोगों ने यहाँ पे लगा लेनी है और आप लोगों ने इसका हायर लो देखना है, ठीक है। लो मार्केट यहाँ तक देखी आई हुई है तो यहाँ पे आप लोगों ने सपोर्ट लगा लेनी है। कुछ इस तरह से तीन एरिया आप लोगों के सामने आ जाएंगे और इन्हीं तीन एरिया के अंदर आप लोगों ने ट्रेड करनी है। अब मैं जरा आप लोगों को जरा बड़ा करके दिखाता हूँ कि आप लोगों ने इन तीन एरियाज के अंदर ट्रेड कैसे करनी है। अब ये वाला एरिया तो आ गया, अब इसको हम जाने देते हैं। अब चार्ट को जरा बड़ा कर लेते हैं। अब हमारे सामने ये तीन एरिया आज के दिन के निकल आए हैं आप लोगों के सामने, ठीक है। एक हमारी रेजिस्टेंस आ गया, एक सपोर्ट आ गया, एक हमारा मिड का लेवल आ गया, ठीक है। अब मार्केट के अंदर आप लोगों ने ट्रेड कैसे लेनी है, इस strategy को यूज कैसे करना है और प्रॉफिट कैसे बनाना है। यहाँ पे मार्केट जैसे ही अपनी इस रेजिस्टेंस से नीचे आई है, जब मार्केट ओपन हुई थी आप लोगों ने तभी लगा लेना चाहिए। जैसे कि सुबह मार्केट तीन बजे ओपन हुई थी तो आप लोगों ने तब ही ये वाला strategy जो है वो लगा लेनी थी, ये वाला टूल जो है वो लगा लेना था। उसके बाद मार्केट ऊपर गई, ठीक है, ये ब्रेकआउट दिया आप लोगों ने, यहाँ पे ट्रेड नहीं ली क्योंकि हर दफा ट्रेड नहीं लेनी। यहाँ पे मार्केट ऊपर आई, रीटेस्टिंग दी और ऊपर नहीं गई, यहाँ पे साइड में थोड़ा सा दिया और मार्केट ने जब इस एरिया को ब्रेक किया तो आप लोग इस एरिया को, जैसे कि अगर इस एरिया को ब्रेक किया था आप लोगों को यहीं से ट्रेड ले लेनी चाहिए तो और आप लोगों को वन रेशियो टू का यहाँ पे एक सिनेरियो बना के आप लोगों को ट्रेड ले लेनी चाहिए थी और आप लोगों को प्रॉफिट बना लेना चाहिए था। अब इसी तरह आप लोगों को तो नहीं पता था कि यार मार्केट इस तरह ये वाली strategy भी है मार्केट में, तो आप लोगों ने अब इस strategy में ये करना है, ये तीन एरिया जब मार्केट इस एरिया के पास पहुंचे तो रेजिस्टेंस से हमेशा आप लोगों ने सेल की ट्रेड देखनी है, ठीक है। अब इस एरिया को ब्रेक कर गई, अगर ये रेजिस्टेंस को ब्रेक कर जाती है तो तब आप लोग ट्रेड ना देखें, ठीक है, क्योंकि फाइव मिनट का टाइम फ्रेम में थोड़ा सा मूव करेगी और वापस नीचे आ जाएगी। रेजिस्टेंस से आप लोगों ने हमेशा सेल की ट्रेड देखनी है और इस मिड वाले एरिया से आप लोगों को बाय की ट्रेड भी मिल सकती है, सेल की ट्रेड भी मिल सकती है। मार्केट आती है जी इस मिड वाले एरिया पे आई, यहाँ से थोड़ा सा साइड में दिया या कुछ इस तरह का मूव दिया, यहाँ से एक हैवी बाय की ट्रेड कैंडल बनाई, दो बाय की कैंडल्स बनाई, आप लोगों ने यहाँ नीचे का स्टॉप लॉस रखा और इस तक का टी पी आप लोगों ने लिया। आपकी ट्रेड यहाँ से ओपन हुई थी, ठीक है, और यहाँ तक आप लोगों की ट्रेड गई। और इसी तरह मार्केट अगर इस एरिया से नीचे आ जाती है तो इस एरिया के ऊपर का आप लोगों ने स्टॉप लॉस रखना है और नीचे तक का आप लोगों ने ट्रेड को देखना है, क्योंकि ये जो strategy है ये ज्यादातर इसी तरह वर्क कर रही होती है और मार्केट आप लोगों को अच्छे से अच्छा प्रॉफिट देती है। कल मैंने अपने वी I P के अंदर भी ये सिग्नल दिया था और इस strategy को प्रॉपर यूज करने के बाद मैंने अपनी स्टोरी के ऊपर भी लगाया था, हाँ जी ये स्टोरी ये strategy वर्क करती है और ये strategy आप लोगों को प्रॉफिट बना के देती है।
अब इस strategy के अंदर हम एक और चीज देखते हैं, ठीक है। आप लोगों ने ये तो देख लिया कि हम लोगों ने एरियाज लगा लिए, रेजिस्टेंस लगा ली, सपोर्ट लगा ली एंड एरियाज लगा लिए, ठीक है। फर्स्ट ऑफ ऑल आपने ये लगा लिया। अब ये जो एरिया है मेन वाला एरिया, ठीक है, इस मेन एरिया की सारी गेम है। अगर दिन के अंदर मार्केट इस मेन एरिया पे आती है तो यहाँ से आपको अच्छी से अच्छी ट्रेड मिल सकती है, या बाय की मिल सकती है या सेल की मिल सकती है। अगर इस एरिया से मार्केट बाय की कैंडल्स बना रही है तो आप लोग यहाँ से नीचे का स्टॉप लॉस रख के बाय की ट्रेड ले लें। और स्टॉप लॉस होता है, ये नहीं कि स्टॉप लॉस नहीं होता, लेकिन एम फाइव का चार्ट है छोटा सा, ट्वेंटी थर्टी पिप्स का स्टॉप लॉस होगा और फोर्टी फिफ्टी सिक्सटी पिप्स तक का टी पी होगा। और अगर इस एरिया को ब्रेक करके नीचे आ रही है तो आप लोग ऊपर का स्टॉप लॉस रखें और नीचे वाली सपोर्ट तक का टी पी आप लोग लगा सकते हैं। अब मैं आप लोगों को दिखाता हूं कि कल हमने मार्केट के अंदर जो मूव लिया है, ये जो है ना, ये हमारी कल की ट्रेड है, ठीक है। उसी तरह हुआ, हमने पिछले दो दिन का लगाया हुआ था, ठीक है। जब मार्केट इस एरिया में पहुंची, यहाँ से मार्केट ने रिजेक्शन दी, सेलिंग की कैंडल बनाई और यहाँ से हमने सेल की ट्रेड ले ली थी। और उसके बाद वन रेशियो थ्री से भी ज्यादा तक मार्केट देखो कितना नीचे आई है, बट हम लोगों ने अपना टारगेट यहाँ तक रखना है, इससे आगे नहीं रखना, क्योंकि जो एक मार्केट का रूल है हमने उस रूल को लेके चलना है और उस रूल के मुताबिक मार्केट के अंदर ट्रेड करनी है। ये strategy मैंने खुद यूज की हुई है और ये strategy हंड्रेड परसेंट वर्क करती है और आप लोगों को लॉस नहीं होगा। आप एक strategy को लेके चले, दिन में पांच सात ट्रेड्स निकालें इसके ऊपर, पांच सात करेंसीज के अंदर या कमोडिटीज में या पेयर्स में, जिसके स्टॉक्स में, जिस मर्जी में आप लोग निकालते हैं, पांच सात ट्रेड्स निकालें और साइड पे हो जाएं। और यह strategy आप लोगों को तकरीबन हर दफा प्रॉफिट दे की जाएगी। अब मैं यहाँ पे कोई और चार्ट ओपन कर लेता हूँ, जैसे कि हमने यहाँ पे C H F J P Y open कर लिया, C H F J P Y में आ गए। यहाँ पे उसी तरह इवेंट्स पे जाके हमने वो कर लिया था पहले ही। तो अब देखते हैं पिछले दो दिन मार्केट ने ये एरिया को मूव दिया। हम आए टूल, हमने ये वाला सिलेक्ट किया, ये टूल आप लाजमी देख लें, फिक्स्ड रेंज वॉल्यूम प्रोफाइल। यहाँ से मार्केट ओपन हुई थी, यहाँ कल मार्केट क्लोज हुई है, हमने ये लगा लिया, ये इसका मेन एरिया आ गया। यहाँ पे हमने जोन लगा लिए, ये ये वाला जोन तो बहुत इंपॉर्टेंट है ना, एक ये हमारा जोन आ गया, ठीक है। सेकेंडली जो हमारा हायर हाई था वो वाला जोन आ गया। देखो आज मार्केट इसी हाई से ही नीचे गिरी है, इधर से ऊपर नहीं गई, और जो लो था वो हमारा ये आ गया। दिन में आप लोगों को इससे एक ट्रेड लाजमी मिल सकती है अगर आप लोग करें अच्छे तरीके से इसको फॉलो, तो आप लोगों को एक आध ट्रेड दिन में लाजमी मिलेगी। अब जैसे कि आप लोग अगर सुबह इसको लगा के आप लोग बैठ जाते तो मार्केट वापस आई इस एरिया पे, यहाँ से सेलिंग की कैंडल बनाई, आप लोगों ने यहाँ ऊपर का स्टॉप लॉस रखा और मार्केट को जाने दिया।
ठीक है, वन रेशियो टू तो ये हो ही चुका है और मार्केट अभी भी सेलिंग मोमेंटम के अंदर ही है। उम्मीद है कि मार्केट यहाँ तक भी आ सकती है। तो इसी तरह ये strategy वर्क करती है। इस strategy को हम कहते हैं P O C strategy. तो इंशाल्लाह आप लोगों के लिए नई नई strategy लेके आता रहूंगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय।